मैं गवरी, गनपती और हिंदुओं के अन्य देवी देवताओं मैं आस्ता नहीं रखूंगा और नाहीं मैं उनकी पुझा करूंगा मैं भगवान के अवतार मैं विश्वाज नहीं करता हूं नंगे को देखकर नंगा हो जाना इससे गांधी वाग केते हैं नंगे को देखकर उसे सूट पुट टाय में लाना इससे अम्वेड़ वाग केते हैं मेरी मेरी और अन्य किसी की इतनी आउकाद नहीं है कि हम डॉक्टर बाबा सभ अंबेडगर को एक नंबर पर लाए डॉक्टर बाबा सभ अंबेडगर एक नंबर पर एक नंबर पर है और एक नंबर पर रहेंगे जिस घर में डॉक्टर बाबा सभ अंबेडगर की प्रतीमा है जिस घर में सविधा निर्माता की तत्प्रतिमा है उस घर में कदा भी किसी महलागी इज़त को खत्रा हो नहीं सकता मैं राम और कृष्णव जो भगवान के अवतार माने जाते हैं मैं कोई आस्ता नहीं रखूंगा और नहीं मैं उनकी पूजा करूंगा मैं गवरी गनपति और हिंदुओं के अन्य देवी दवताओं मैं आस्ता नहीं रखूंगा और नहीं मैं उनकी पूजा करूंगा मैं भगवान के अवतार मैं विश्वास नहीं करता हूँ मैं यहां नहीं मानता और ना कभी मानूँगा कि भगवान बुद्ध विश्णू के आउतार थे मैं इसे पागलपन और जूटा प्रचार प्रसार मानता हूँ मैं शरद्धा में भाग नहीं लूँगा और नाहीं पिंददान दूँगा मैं बुद्ध के सिद्धान्तों और उफदेशों का उलंगन करने वाले तरीके से कार्या नहीं करूँगा मैं ब्रामनों द्वारा निश्पादित होने वाले किसी भी समराओ के सुईकार नहीं करूँगा मैं मनुष्यों की समान्ता में विश्वास करता हूँ मैं समान्ता स्तापीत करने का प्रयास करूँगा मैं बुद्ध के अश्टिगेंग मार्क का अनुसरन करूँगा मैं बुद्ध दारा निर्धारित परीव मित्यों को पालन करूँगा मैं सबी जीवित प्रानियों के प्रती दया और प्यार भरी दयालू रहूँगा तथा उनकी रक्षा करूँगा मैं चोरी नहीं करूँगा मैं जूट नहीं बोलूँगा मैं कावमूः पापों के नहीं करूँगा मैं शराब ड्रत जैसे मदद परदार्तों का सेवन नहीं करूँगा मैं महान अश्टगिंग मार्क के पालन का प्रयास करूँगा आईवा सानुबुती और अपने देनिक जीवन में दयालू रहने का अभ्यास करूँगा मैं हिंदु धर्म का प्याक करता हूँ मानवता के लिए हानिकारग है और उन्नती और मानवता के विकास में बादग है क्योंकि यह आसमानता पर आधारित है और स्वय धर्म के रूप मैं बहुत धर्म का धर्म को अपनाता हूँ मैं धरूरिता के साथ यह विश्वास करता हूँ कि बुद्ध का धर्म ही सच्चा धर्म है मुझे विश्वास है मैं फिर से जनम ले रहा हूँ मैं गंबीता से एवा जुड़िता के साथ गोशित करता हूँ कि मैं इसके बाद अपने जीवन का बुद्ध के सिद्धान तो वशिक्षाओ अईवा अनेक धम्म के अनुसार मारगदर्शन करूँगा चादोटा आप में से कोई मुझे बता सकता है कि गांदी जी की वेश्वूशा क्या है देखे यहाँ पर थोड़े मुझे इंसान जो है उन्होंने शाहिद गांदी जी को देखा भी होगा उन्होंने कहा कि लगना अवस्ता में मतलब उनका लगना अवस्ता में आपको बता दाओ दोती और जनवी यही सब ने देखा है पर आप मेंसे किसी को पता नहीं होगा कि गांदी जी भी एक समय सूट भूट टाई पेंकर इस भारत देश में आये थे अब यह जो परिवर्तन जो उनमें हुआ सूट भूट टाई से लेके वो अर्दन अवस्ता में कैसे आये यह मैं आपको आज बताने जा रहा हूँ देखिए गांदी जी अपनी बैरिश्टर की पढ़ाई भारत आये डॉक्टर बाबा सब अंबेड कर भी अपने बैरिश्टर की पढ़ाई भीदेश में करके भारत आये कि गांदी जी के बदन पर भी सूट भूट ताय था डॉक्टर बाबा सब अंबेडगर के भी बदन पर सूट भूट ताय था गांधी जी ने सोचा कि इसके बाद का जो मेरा जीवन है मुझे भारत में ही बिताना है क्यों ना फिर मैं एक भारत का दोरा कर लू और देखू यहां के लोग कैसे है गांधी जी भारत का दोरा करते है देखते है भारत की स्थिती तो बहुत ही नाजूग है यहां के जो लोग है वो भूके नंगे है और मैं तो सूट भूट ताय में हूँ तो यह लोग मुझे अपनाएंगे कैसे तो उस दिन गांधी जी अपने बदन पर जो सूट बुट ताय होता है वो उतार फेकते है और अर्दन अगना अवस्ता में आ जाते है ताकि भारत के लोगों को लख सके कि गांधी भी इन में से एकी है इस तरह गांदी जी का जो सूट पुट टाई से लेके अर्दन अगना आवस्ता का जो परिवर्दन है वो इस कारण हुआ डॉक्टर बाबा सब अंबेडगर ने भी सोचा कि मुझे भी इसके आगे का दो जीवन है वो भारत में ही बिताना है तो क्यों ना मैं भी एक भारत का दोरा कर लू और देखू भारत की स्थिती कैसी है डॉक्टर बाबा सब अंबेडगर भी भारत का दोरा करते हैं और देखते हैं कि बाबाबा सब अंबेडगर अपने बदन पर जो सूट पुट टाई होता है वो उतार कर फेकते नहीं है वो स कर नंगा हो जाना इसे गांधी वाद केते हैं नंगे को देखकर उसे सुट पुट टाय में लाना इसे अंबेड़कर वाद केते हैं देखिए मार्च 2020 में लॉकडाउन गोशित हुआ और कुछी दिनों में अंबेड़कर जैन्ती आने वाली थी और अंबेड़कर जैन्ती के दो-तिन दिन पहले मुझे मेरे दोस्तों का फोन आया उन्होंने कहा मुझे कि सोशल मीडिया पे महाँ पूशों की प्रतियोगिता चल रही है उस पर उस पर डॉक्टर बाबा सब अंबेड़कर ये दुसरे क्रमांग पर है तो हम सब दोस्त मिलकर डॉक्टर बाबा सब अंबेड़कर को पहले क्रमांग पर लाने जा रहे हैं तो तू भी हमारी मदद करके दॉक्टर बाबा सभ अंबडगर को एक नंबर स्थान पे लाने में हमारी मदद कर मैंने मेरे दोस्त को कहा तेरी मेरी और अन्य किसी की इतनी आउकाच नहीं है कि हम दॉक्टर बाबा सभ अंबडगर को एक नंबर पे लाएं गॉक्टर बाबा सब अम बेड़कर एक नमबर पर थे, एक नमबर पर है और एक नमबर पर रहेंगे। और ये भोलकर मैंने मैं अपना पोन रख दिया। देखिए, मैं जहाँ पर भी जाता हूँ, तो मुझे पीने के लिए बिसलरी पानी दिया जाता है, अभी भी दिया गया है, एक जमाना था, जब हमें पानी पिया नहीं दिया जाता था, और उस जमाने में डॉक्टर बाबा सब अमबेड़कर ने महार के चोधार तले पे जाह के कारण, आज मुझे बिसलरी का पानी मिलता है, यह सिर्फ डॉक्टर बाबा सब अमबेड़कर की बदल अधे, कि आज हमें आप लोगों को अच्छा पानी अच्छे तरह से मिलता है, ने तो एक जमाना था, कि हमें कुट्टे बिल्ली से भी गंडी वार्तलुक दी गई है कि हमें यह पानी फेट कर दिया जाता था, ताला उसे पानी पिया नहीं दिया जाता था, और आज यह बाबा सब अमबेड़कर के उपकार है हम सब पे, कि आज हमें विसलरी का पानी पीने मिल रहा है, देखिए, यहाँ पे औरतों की तादा भी बहुत जादा संक्या में है तो मैं यह आपका जादा समय ना लेते हुए, यह जो वाक्या है, बोलके मेरे वानी को विराम दूँगा, देखिए, एक मुंबई में, एक महुले में एक बहुत ही खुबसूरत लड़की रहा करती थी, और ओर रोड साइड रोमियो होते हैं, वही एरिया के, वो उसके पूरी नजर बनाये हुए थे, और बंबई में एक दिन दंगे भड़कते हैं, और वो जो रोड साइड रोमियो होते हैं, वो लड़की के साथ कुछ गलत करना चाहते हैं, तो दंगों का फाइदा उठा कर, वो लड़के उस लड़की के घर घुच जाते हैं, और वो को धक्का देखकर घर से बाहर निकलती है और रस्ते पे भागते उए चली जा रही है और भागते भागते एक गली में से उसको एक उजाला दिखता है तो वो उस उजाले के दिशे से चली जाती है और वो उजाला एक खेड़की से आता होता है वो खेड़की तरफ बढ़ती ह और बाजू में ही दर्वाजा होता है वो दर्वाजा खट-कटाती है खट-कटाने के बाद उस दर्वाजे को खोलके एक यूवक बाहर आता है जिसकी उमर 25 साल होगी वो यूवक उस लड़की को कहता है बाहर इतने दंगे भढ़के हुए और आप इतने रात गए मेरा लड़की कहती है कि कुछ लड़के मेरे पीछे पड़े हुए है और मेरे साथ कुछ गलत काम करना चाह रहे है वो लड़का कहता है आप बिल्कुल डर ये नहीं आप मेरे घर में आईए आप अंदर आराम कीजिए मैं पूरा रात बहार बेटके आपकी रक्षा करता हूँ लड़का पूरा रात बहार बेटता है कोई आता नहीं है सुबह होती है वो लड़की जाने निकलती है और वो जाती वक्त लड़के के मन में एक विचार आता है कि ये लड़की वाकई में घुपसूरत है मैं घर में अकेला था इसने क्या सोच के मेरा दर्वाजा खटकर आ तो लड़की को जाने से पहले ये सवाल पूछता है कि तुने ऐसा क्या समझ कर मेरा धर्वाजा खटकट आया तो लड़की का जवाब सुनिए ओ लड़की कहती है मुंबई में दंगे बढ़के हुए थे मैं पागलों की तरह रस्ते पर बागी जा रही थी और भागते भाग आपके खिड़की में से आ रही थी मैंने आपका दर्वाजा खटकडाने से पहले खिड़की के बीतर जाका खिड़की के बीतर जाका तब मैंने डॉक्टर बाबा साब अंबेडगर की तस्वीर देखी तभी मैंने वो दर्वाजा खटकडाया और ये उटतर देके वो लड कि ज़ाते समय कहती है कि जिस घर में डॉक्तर बाबा साब अमबिडगर की प्रतिमा है जिस घर में सवीधा निर्माता की अधर okay उस घर में कदा भी किसी महला की उश्षाद को खत्रा हो नहीं सकता ये बौलकर में मेरे वानी को विराम देता हूँ जय भीम, जय भारत, जय सर्विटान